पाठ दस, कस्मात् कः, अपादान कारक, पंचमी विभक्ति। अहं गृहात् विद्यालयं गच्छामि। अहं विद्यालयात् बहिः आपणम् अपि गच्छामि। ततः आपणात् गृहम् आगच्छामि। गृहात् बहिः अश्वाः चरन्ति। वृक्षात् पत्राणि पतन्ति। बालः अश्वात् पतति। बालिका गृहात् वाटिकां गच्छति। सा वाटिकायाः पुष्पाणि आनयति। पुष्पेभ्यः गन्धः प्रभवति। तत्र सा वानरात् भीता भवति। मेघात् जलं पतति। पर्वतात् निर्झराः उद्भवन्ति। बीजात् अङ्कुरः प्रभवति। खननात् जलं निस्सरति। परिश्रमात् विना सफलता न भवति। पठत स्मरत च। विद्या ददाति विनयं, विनयात् याति पात्रताम्। पात्रत्वात् धनमाप्नोति, धनाद् धर्मः तथा सुखम्। पात्रत्वात् धनमाप्नोति, धनाद् धर्मः ततः सुखम्। ध्यातव्यम, अलग होने के अर्थ में अपादान कारक होता है। अलग होने में जो स्थित है उसमें पंचमी विभक्ति होती है। जैसे वृक्षात् पत्रम पतति, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, में वृक्ष स्थित है तो उसमें पंचमी विभक्ति प्रयुक्त होती है। अपादान कारक का रूप लिंग और वचन के अनुसार परिवर्तित होता है। इसे नीचे दी गई सारणी के माध्यम से समझिए। पुल्लिंग देवात देव से, देवाभ्याम देवों से, देवेभ्यः देवों से। स्त्रीलिंग लतायाः लता से, लताभ्याम लताओं से, लताभ्यः लताओं से। नपुंसकलिंग पुस्तकात् पुस्तक से, पुस्तकाभ्याम पुस्तकों से, पुस्तकेभ्यः पुस्तकों से। उपपद विभक्ति भी डरना, बही बाहर तथा विना के योग में पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है।